हेई फ्रेंज स्वागत है आप सभी का मोवी स्टॉक मोवी एक्स्प्रीन चैनल पे जिस पर आज मैं एंडिंग एक्स्प्रीन करने वाली हो फॉल आउट के सीजन बन को और साथ ही कुछ डीटेल भी बताऊंगी सीजन टू को लेकर तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ लेकिन उससे पहले में एक छोटी से रिक्वेस्ट वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्स्राइब करने की वेल्टो सीरीज की शुरुआत हमें 2077 से दिखाए जाती है जहां हम कूपर को देख पाते हैं जो एक बोदे पार्टी में परफॉर्म कर रहा है पर अजीब बात ये है कि किस तरह कोपर ये सारे काम को कर रहा है क्योंकि हमने थ्रूआउट एपिसोड में देखा कि वो एक एलिस्टेट सेलिब्रिटी था जो इस सेचुईशन पर कैसे आप पहुचा है और साथ ही उसकी वाइफ और बच्चे का क्या हुआ जिस पर हम थोड़ी ही देर में आएगे लेकिन जैसे कि हमने देखा ही कि नूकलियर 2077 में लाँच हो चुका था तो इसके बात इस सेरीज का में प्लॉट 290 यर्स के बात का है जहां हमें एक क्यारक्टर से इंटर्डीउस करवाया जाता है जो कि लूसी मकलीन है और इसका पॉशिन वॉल्ट नमबर 33 में हुआ है जिस वॉल्ट टेक का एडवर्टाइजमन का भी कूपर किया करता था जिसके साथ साथ हमें ये भी पता चलता है कि वॉल्ट टेक ने ऐसे काफी सारे वॉल्ट बनाए है ताकि वो अमेरिकन लाइफ को प्रिजर्वड रख सके और अ जाती सीजन के लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि कूपर अपनी वाइफ के पिट बॉई में एक लिस्निंग डिवाइस को छुपा देता है जिस कारण उसे पता चलता है कि बड़ी बड़ी कंपनीज रॉब को वेज्ट टेक बीग एमटी और रैप्टो नाम की सारी कंप होने का साथ ही उसने उन लोगों को पब्लिक जाने के भी धंकी दी होगी जिस वज़े से उसका करियर भी खराब हो गया था जिसकी पूरी इंफिमिशन शायद हमें सीजन टू में दिखाए जाएगी लेकिन हमें ये भी याद रखना है कि उसने एक लेफटेस वुमिन की मी कवर कर लिया वॉल्टेक ने जिस कारण ही शायद मॉल्डिवर बकावत पर उतराई और उसी कारण से बूट 200 साल तक जिन्दा रही ताकि वो उस कोल्ड फ्यूजन को हासिल कर पाए लेकिन आजीब बात ये है कि मॉल्डिवर और कूपर 200 साल तक जिन्दा कैसे रहे जिसमे कारण वो गॉल में बदल चुका है और उसी वज़ा से उसकी बॉड़ी रेडियो एक्टिव से अट्राक होकर उसे इतने सालों तक जिन्दा रख रही है लेकिन वही बात करें मॉल्डिवर की तो वो कोई गॉल नहीं लेकिन हम ऐसा मान कर चल सकते हैं कि शायद वॉल्ट ट जलाश में है क्योंकि हम उसके पुराने दोस्त को देख पाते हैं जो से यही पूछता है कि क्या वो उसे के दलाश में है जो शायद हमें यहीं हिंड देता है कि कोपर की वाइफ और उसकी बेटी जिन्दा होगे पर प्रेजिन में हम देख पाते है कि कोपर को इसकी कोई भ लोगों के सामने ये कहा था कि वो ये सारी चीज़े अपनी बीटी के ले कर रही है पर न्यूक्लियर एक्स्प्लोजिन तभी होता है जब कूपर उसकी बीटी की साथ अकेला होता है तो हम ऐसा मानकर चल सकते हैं कि कूपर बिना बताई जैनी को अपने साथ ले आया था साथ हम ये भी देख पाते थे कि बारबरा इतनी महनत इसलिए कर रही थी क्योंकि उन्हीं एक अच्छे वॉल्ट में जगा चाहिए थी जो शायद खरीदने पर भी नहीं मिलती और अच्छे वॉल्ट के बात करें तो उनमें से एक 33 वॉल्ट की ही बात कर लेते हैं जो की शादी होने वाली होती हैं जिस दोरान हम उसके फादर को देख पाते हैं जिनका नाम हैंक मकलेन हैं जो इस वॉल्ट के लीडर और उन्हीं ओवर्सियर कहा जाता हैं लेकिन गेम की बात करें तो हम देख पाते हैं कि ठीक वॉल्ट 33 जैसे ही और भी वॉल्ट है लेकिन व सेम नहीं क्योंकि वॉल्ट टेक के ये एक्सपरिमेंट्स है जिसकारण उन्होंने सभी वॉल्ट्स को अलग-अलग तरीके से बनाए हैं और वहां अलग-अलग लोग भी रहते हैं जिनकी अलग-अलग सोच हैं और एक्सपरिमेंट्स की बात करें तो हम सिरीज में वॉल्ट नमर 4 को देख पाते हैं जहां काफी सारे साइन्टिस्ट को रखा गया था जिन्नोंने काफी अजीब वजीब से एक्सपरिमेंट किये थे क्योंकि उन लोगों पर कोई भी रोक टोक नहीं जिस वजह से उन लोग लेट भग दो साल पहले ही मारे गए जिस वजह से रेडर्स यानि के सर्फिस पर रह रहे हैं लोगों ने उन पर हामला कर दिया और वहां से हैंक मकलेन को अपने साथ ले गए क्योंकि मॉल्डिवर को ये पता था कि उसके पास कोल फ्यूजिन का कोड है जिस कारण उनकी बे कामियाब होता है और उसे ओवर सीर्स का एक सच पता चलता है कि वो सभी वॉल्ट नंबर 31 से बिलॉग करते है साथ ही वो सभी एक पॉट से निकले है ताकि फ्यूशर में हीमेनिटी को लीग कर सके साथ ही हम 31 वॉल्ट में हैंक मकलेन का पॉट दिख पाते हैं जिसके में क्लियरली लिखा हुआ है कि किस समय उसने उसके अंदर इंटर किया और साथ ही किस समय एकसर जिन सारी चीजों की पीछे और कोई नहीं बलकि बर्ट है जो कभी वैस्ट एक उपरेशन का इंचार्ज हुआ करता था और उसने ऐसे काफी सारी चीज़े बनाई हैं जो अभ उसके फादर के पॉड में जाकर वीड कर सकता है और डेफिनिटली हम ऐसा कह सकते हैं कि नॉम नी उसके फादर के पॉड में जाना डिसाइड किया है और उस वाल्ट को शायद कभी न कभी कोई ओपन करें लेकिन बात करें बैटी की तो जब उसे ये पता चलेगा कि 31 को किस इसे ने ओपन कर लिया है तो वो क्या करेगी लेकिन इतना ही नहीं बलके 32 को एक नया ओवर सेयर मिल चुका है जो और कोई नहीं बलके स्टेफनी है यानि कि लूसी की बेस्ट फ्रेंड और इसे ये पोजिशन ऐसे ही नहीं दी गई क्योंकि हम वॉल्ट नुम्बर 31 में स्टे स्टेफ का एक साइंटिस्ट है और उसके जैसे और भी लोग उस जगह मौजूद है जो पपीस पर एक्सपेरिमेंट्स करते हैं और शायद उस जगह वार क्रिमिनल्स भी मौजूद हो गये जिस वजह से ही डॉक्टर विल्टिक वहां से भाग निकले वो भी कोल्ड फ्यू मैक्सिमस की तो वो ब्रदर हुड अफ सेल का एक मेंबर है जो नॉलेज और टेक्नोलोजी को प्रिजर्व रखते है लेकिन उसे के साथ वो लग कोल्ड फ्यूजिन के पीछे भी पढ़े है ताकि उसे उन लोगों की फ्यूचर को किसी तरह का बेनिफिट हो सके साथ ही मैक् की बात करी तो वो सरैंग तक पहुचना चाता है जहां उसे बड़े बड़े आर्मर्स को इस्तमाल करने का पाउर्ड मिल सके जिससे वो नोगों से बदला ले सके जिसने उसकी फैमिली को खत्म किया पर इतना ही नहीं बलकि सीजन के लास्ट एपिसोड में हम देख पाते है कि लूसी तो उसके फादर का सच पता चलता है और साथ ही उसे ये बताया गया था कि उसकी मॉम की दैट 2277 में हुई थी वो भी एक प्लेट के कारण पर ऐसा नहीं हुआ था बलकि रोस को ये पता चला था कि वाल का कुछ पानी किसी और तरह चारा है जिससे उन्हीं ये जैसे ही हैंक को पता चला तो उसनी अपने बच्चों को रोस से ले लिया और उस पूरी जगा को नीव कर दिया यानि कि नुकलियर बॉम्ब से डिस्ट्रॉय कर दिया जिसकार रोस एक गौल में बतल गई जो कूपर जैसी तो नहीं लेकिन फिर भी रोस ने उसे अपने साथ रखा है ताकि एक दिन वो दोनों एक साथ में कोल्ड फ्यूजन का सपना पूरा होते वे देखे जिस कारण ही शायद लास्ट एपिसोड में हम देख पाते हैं कि जब वो कॉल्ड फ्यूजन को एक्टिवीट कर देती है तो रोस के जॉम्बी अवतार के पहुँच उसे यही कहती है कि उन लोगों ने कर दिखाया जिसके साथ साथ नीचे लाइट स्टार्ट हो जाती है लेकिन इतना है नहीं बलके उसने हैंग को इसलिए कैप्चर किया था ताकि वो कॉल्ड फ्यूजन को एक्टिवीट करने का कोड उसे बता सके पर जैसा कि हमने देखा ही कि ब्रदर हूड ने वहाँ हमला कर दिया और लूसी पूरी तरह तूट चुकी है यह जान कि ना सिर्फ उसके फादर ने उसकी मौम को खत्म किया बलके काफी सारे और लोगों की जान लेगी जिससे उन्हें कोई फरक नहीं परता क्योंकि उनकी उन्होंने एक राइट डिसिजन लिया था जिसके साथ हम देख पाते है कि मैक्समिल साते ही लूसी के फादर को छुड़ा लेता है यह जाने बगए कि इन सारी चीजों के पीछे उन्हीं का हाथ है और उस मौके का फाइदा उठा कर उन्होंने उसे नौकाउट कर दिया और लूसी को वापस घर ले जाने के लिए कहने लगे लेकिन लूसी ने उन पर ही गंतान दी यह सोचते हुए कि उसे उसके फादर को खत्म कर देना चाहिए या छोड़ देना चाहिए लेकिन इवेंश्विली गोली वो नहीं चलाती बलकि गॉल पहुँच उस पर गुली चला जो चीज शायद से कूपर ने भी की थी क्योंकि हम एपिसोड के एक फ्लेश बैक के सीन से देख पाते है कि किस तरह अपनी शूटिंग करते हुए भी वो किसी को मारने के लिए रेडी नहीं था लेकिन इस दुनिया ने उसे कितना बेरहम अब बना दिया है और जब गॉल ह हैंग पर गूली शलाता है तो उससे ही हमें पता चलता है कि शायद हैंग को उसकी फैमिली के बारे में कुछ पता है और हम ये भी मान कर चल सकते हैं कि उसकी फैमिली अभी तक जिन्दा है जिसकी तलाश में ही उसने 200 साल ऐसे कार दी है जिस वज़र से ही उसने हैंग को हुआ क्या है और इसके साथ होने क्या वाला है? जिस वज़ासे ही उसने मैक्स को ब्रेदर हुट के साथ ही छोड़ दिया ये सोचते हुए कि ब्रेदर हुट के साथ वो सेफ रहे गा और उस सैच्वेशन से निकलते हुए इसने अपनी मॉम को शूट कर दिया ताकि वो अपनी इस खराब जिन्दगी से छुटकारा पाए और लूसी के वहां से निकलते ही मैक्सिमस की आग खुल जाती है जिसके सामने मॉल्डिवर मौजूद है और वो उसे यही सवाल कर रही है कि ब्रदर हुड इन सारे पावर्स के साथ क्या करेगा जिसके साथ साथ वह ब्रदर हुड आप पहुचते है जो मैक्सिमस को हेल कर रहे हैं वो भी उनकी दुश्मन की लीडर को खत्म करने के लिए लेकिन इससे पहले हमने देखा कि ब्रदर हुड का लीडर अल्डर क्लेरिक क्विंटिस मैकसिमس के सामने एक प्रपोसल रखता है कि वो लोग ब्रधर हुट की एक नई सीरे से शुरुआत करेगे जिसका है क्विंटिस रहेगा और उसके स्वाइड और कोई नहीं बलके मैकसिमس रहेगा यानि कि Maximus को जिस चीज की तलाश काफी शुरुआत से थी यानि कि घर की वो फाइनल ये खुद के लिए बिल्ड कर पा रहा है पर उसे लूसी के साथ भी रहना था वो भी उसके वॉल्ट में जाकर जिसके साथ साथ ऐसा भी हो सकता है कि वो लूसी को उसे अखिला छोडने पर ब्लेम करेगा या फिर उसकी फाइनल एपिसोड के फाइनल सीन की तरफ जहां हमने देखा कि हैंक एक लोकेशन पर आप पहुचा है जो लोकेशन नियू वेगस की है जो की गेम का ही पार्ट था औ जब देखना ही एक काफी इंडरेस्टिंग हो और कि किस तरह इसकी नेक्स सीजन को क्रियेट किया जाएगा क्योंकि नियू वेगस में काफी सारी चीज़े एकस्प्रूर करने के लिए हैं क्योंकि वहां वाल्ट नहीं बलकि उसे बनाने वाला एक मिम्बर वहां मौजूद होगा जो और कोई नहीं बलकि मिस्टर हाउस है यानि के फाउंडर और प्रेसिडेंट वो भी रॉप को इंडिस्ट्री का जिस कंपनी को हमने वाल्ट टेक के साथ 2077 की मीटिंग में देखा था और अभी प्रेजिन की बात करी तो मिस्टर हाउस को हम नियू वेगस में करने के लिए हैं तो बस इस वीडियो में इतना ही दिस बारे में आप सभी की क्या राय बनती हो से लेकर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो साथ ही वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्स्राइब कर ना मत भूलिएगा बाकी मैं बलू करें करा दख आईंति है र이जा रात कर ऩो उना है कर शश कर दो से लेकर दो आई Aboriginal चैनल को सराइब क 전Яं बलूँ कर दो से कत्रफ बलूशना ही वीडियो में इस पत्रूपः ऊषण रिस वीडियों येडियों उना झाल लेकर नाय अन्यूचल है नगियों आदा़ करादा स